बिग बॉस के घर के अंदर लड़ाई का लेवल एकदम गिरता जा रहा है। यहाँ तक कि घर के लोग जो है एक दूसरे के घर वालों के बारे में गलत बातें कहने से भी पीछे नहीं रह रहे। आज सिर्फ सिद्धार्थ और रश्मि ही नहीं, पारस ने भी जो है asim riaz की बहन के लिए कुछ गलत शब्द कहे, जिसकी वजह से asim riaz जो है बहुत ही खफा हो गए और गुस्से में आ गए। मैं Heena kumawat आपको बताऊंगी bigg boss thirteen में weekend ka vaar में जिस तरह की बातें हो रही हैं, जिस तरह की घटनाएं हुई हैं, उससे जो है आसिम के फैंस आहत हुए हैं। और यहाँ तक कि आसिम के भाई umar riaz ने सोशल मीडिया पर एक बयान जारी किया है और उन्होंने कहा है कि अच्छा हुआ पारस, तुम लकी थे कि आसिम ने जो है तुम्हें घूसा नहीं मारा। तो आसिम लिखते हैं, Paras again showed his class today that he is nothing less than a pile of shit. Got shit in his mind and even talk shit. Lucky enough that Asim didn't punch him. Need too much patience to handle this guy. Keep your patience bro, these bullies will fall like house of cards. तो उमर लिखते हैं, पारस तुमने आज फिर से बता दिया कि तुम्हारा स्तर क्या है। तुम सिर्फ घटिया सोचते ही नहीं हो बल्कि बोलते भी घटिया हो। तुम लकी थे कि आसिम ने आज तुम्हें घूसा नहीं मारा। बहुत सी सहन शक्ति चाहिए पारस जैसे इंसान को बर्दाश्त करने के लिए। साथ ही उन्होंने अपने भाई की पेशेंस का सराहना करते हुए कहा है कि भाई तुम इसी तरह का जो है सहन शक्ति बनाए रखना, क्योंकि इस तरह के जो लोग हैं वो जो बुलीज जो आपको करते हैं, जो आपको खींचते हैं, वो एक दिन ताश के पत्तों की तरह ढह जाएंगे। तो जाहिर सी बात है कि इस बात का बुरा जो है आसिम के भाई उमर को भी लगा है। लेकिन ये पहली बार नहीं है कि पारस ने ऐसे शब्दों का इस्तेमाल आसिम के लिए किया हो। इससे पहले भी एक बहुत ही बड़ा एपिसोड हुआ था जिसमें पारस ने इससे पहले भी एक घटिया हरकत की थी और जो है आ, आसिम के लाइफस्टाइल को लेकर बहुत ही घटिया बातें बोली थी कि वो पीजी है, खुद चाय बनाते हैं और कैसे घर में रहते हैं, और यहाँ तक कि बहुत ही ऐसी बातें कही थी जिसको लेकर सोशल मीडिया पर जो है बवाल उठा था। और आज फिर से पारस ने जो है इसी तरह की बातों का उपयोग किया है। और पारस ने इस बात की शुरुआत की थी, हम इसलिए कह सकते हैं क्योंकि जैसे ही उन्होंने शब्द बोले तो माहिरा वहाँ बैठी थी उनके साथ ही और उन्होंने उसको बोला, माहिर पारस तो ऐसी बातें मत बोल। वहीं सना भी पीछे से आई क्योंकि उन्हें पता था कि पारस ने जो शब्द बोले हैं उसके बाद जो है आसिम का गुस्सा भड़केगा और वो बहुत ही ज़्यादा भड़क जाएंगे। और उन्होंने देखा भी आसिम जो है पारस को मारने के लिए भी दौड़े थे। तभी सना ने बोला कि आसिम तो बोलेगा ही क्योंकि पारस जो है उन्हें प्रवोक कर रहा है। तो जाहिर सी बात है कि जो जिस तरह का लेवल है, जिस तरह की बातें हो रही है, कोई किसी के माँ के बारे में, बहन के बारे में, बाप के बारे में बहुत तरीके की बातें कर रहा है, ऐसे में ये शो की जो फ़ैन फॉलोइंग है वो भी यही चाहती है कि इस तरह का घटियापन एक शो में नहीं होना चाहिए। भले ही ये रियलिटी शो है लेकिन एक एंटरटेनमेंट शो है, तो जिस तरह का लेवल एक दूसरे के घर पर जाना, माँ के बारे में बोलना, बहन के बारे में बोलना, वुमेन कार्ड खेलना, ये मुझे लगता है कि शो के अंदर जो चीज़ें हैं इन्हें कहीं ना कहीं रोकना चाहिए। हालांकि हम देखेंगे कि इन सभी बातों से salman kham भी काफ़ी खफा दिखेंगे। तो आपको क्या लगता है कि आसिम और पारस की ये जो लड़ाई हुई है उसमें आपको क्या लगता है किसकी गलती थी और क्या वाकई में जो है पारस को अपनी इन हरकतों से बाज आना चाहिए या नहीं? आपकी क्या राय है, आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और अगर आपकी राय अच्छी हुई तो उसे हम जो है अपने अगले रिव्यू में आपके नाम के साथ ज़रूर पढ़ेंगे। लेकिन कमेंट करने से पहले जो है चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।